इस Video में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कुछ मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team MT.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, MT Medi Tube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज हम लोग इस Video में रिव्यू करने वाले हैं, आज हम लोग जानने वाले हैं Nurokind Plus NF injections के बारे में। आज जानेंगे Nurokind Plus NF injections का यूजेस क्या हो सकता है, इसके डोजेस सही में क्या रह सकता है, इसको यूज करने के बाद साइड इफेक्ट क्या हो सकता है, इसके रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, इसको कौन सा रूट से लगाना चाहिए और इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है, सब कुछ पूरी डिटेल्स हिंदी में जानेंगे। पूरी Video के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Nurokind Plus injection के मैन्युफैक्चर किया है मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल ने, जो कि एक बहुत अच्छा फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जिसका प्राइस हो सकता है ट्वेंटी फाइव रुपये पर टू एम एल के पैकेजिंग में आते हैं। ये प्राइस टाइम के साथ साथ अपडेट भी हो सकता है। इसके अंदर कंटेंट सॉल्ट मौजूद है, मिथाइल कोबालामिन जो कि पंद्रह सौ एम सी जी का स्ट्रेन में मिलाया जाता है, नियासिनामाइड जो कि हंड्रेड एम जी के स्ट्रेन में मिलाया जाता है, और विटामिन बी सिक्स जिसको पायरोडॉक्सिन कहा जाता है वो हंड्रेड एम जी के स्ट्रेन में इसके अंदर मौजूद है। पर टू एम एल में आपको इतने सारे इंग्रेडिएंट्स मिल जाएगा। अब जान लेंगे इसके यूजेस क्या होते हैं, डॉक्टर सबसे ज़्यादा यूजेस क्यों लेते हैं इसको। सबसे ज़्यादा यूजेस लेते हैं साइटिका बात को ठीक करने के लिए। साइटिका बात एक टाइप्स के पैरों में झंझनाहट और पूरी बॉडी में झंझनाहट जैसी महसूस होते हैं, उसको ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। लो बैक पेन यानी कमर के तरफ जो पेन होता है बैक पेन, उसको ठीक करने के लिए भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। विटामिन और न्यूट्रोलाइट्स की कुछ इम्बैलेंस हो गया हो या न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी हो गया हो, विटामिन की और न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी, उसको ठीक करने के लिए भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। डायबिटिक न्यूरोपैथिक पेन एक बीमारी है जो कि डायबिटिक पेशेंट को होता है, यानी मधुमेह के रोग को होता है, उसमें यूजेस लिया जाता है। इसको प्रॉपर बॉडी ग्रोथ को ठीक करने के लिए या प्रॉपर शेप देने के लिए इस मेडिसिन का यूजेस लिया जाता है। ओल्ड एज पेशेंट का बॉडी शेप ठीक से बना रहे, हड्डियों के मजबूत रहे और उसमें चलने फिरने की तकलीफ दूर हो, इसलिए भी इस मेडिसिन का यूजेस लिया जाता है। और दूसरे प्रकार के भी यूजेस हो सकता है जो डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग लेते हैं। जान लेंगे इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट क्या रह सकता है। वैसे तो इसके कुछ साइड इफेक्ट देखा नहीं गया है इसको यूज करने के बाद, फिर भी किसी किसी पेशेंट का नाजुआ, वोमिटिंग और गैस्ट्रिक इरिटेशन जैसी प्रॉब्लम हो सकता है। जब इसके अलावा कोई अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट मिला, मेडिसिन को तुरंत बंद करके डॉक्टर से मिलिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सकते हैं, इंजेक्शन चेंज करके या डोज एडजस्ट करके। दोस्तों आप जान लेंगे इसके डोज रूल्स क्या है, जो कि मैं हर Video में बताता हूँ। डोज रोगी का एज तथा रोग का सीवियरिटी, इन सभी देख के डॉक्टर डोज कैलकुलेट करते हैं। खुद से ना यूज कीजिए, डॉक्टर के सलाह से यूज कीजिए। ये ओनली हॉस्पिटल और क्लिनिकल यूज के लिए है, ये सेल्फ ट्रीटमेंट मत कीजिए। एक एडल्ट पेशेंट को हॉस्पिटल में एक इंजेक्शन हर दिन ही लगाई जाती है, यानी टू एम एल के इंजेक्शन पर डे लगाया जा सकता है, वो भी कुछ खाने के बाद। खाली पेट में कुछ मत लीजिए, ये विटामिन का इंजेक्शन है। मैक्सिमम चार इंजेक्शन इन ए वीक लगाया जाता है, यानी हर हफ्ते एक दिन छोड़ के एक दिन में चार इंजेक्शन हर हफ्ते मैक्सिमम आप लगा सकते हो। इसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, कौन सा रूट में इसको लगाना चाहिए, इसको आईएम तथा इंट्रामास्कुलर आप लगा सकते हो, आईवी तथा इंट्रावेनस आप लगा सकते हो। जब इंट्रावेनस लगा रहे हो तब स्लो पुश करके लगाया जाता है। और तीसरे है आप एनएस, आरएल और डीएनएस, इन सभी के साथ मिक्स्ड करके भी पेशेंट के अंदर दे सकते हो। इसका सबक्यूटेनियस मत लगाइए और ख़ुद से लेने की कोशिश भी मत कीजिए, डॉक्टर और नर्सेस के अलावा खुद से ना लीजिएगा। इसे कुछ सेफ्टी इन्फॉर्मेशन क्या है, जैसे कि प्रेगनेंसी में ये सेफ माना जाता है, फिर भी डॉक्टर के सलाह के बिना ना लेना, खुद से ना यूज करना। ब्रेस्ट फीडिंग मदर में भी सेफ माना जाता है, इसको लेने से पहले डॉक्टर के कंसल्ट ज़रूरी है। और किडनी जिसके प्रॉब्लम हो, सीवियर किडनी डिजीज हो, उनमें डॉक्टर प्रिस्क्राइब करे तभी लेना। और जिनके लीवर सीवियर डिजीज हो या लीवर फेलियर होने की चांसेस है, उनमें भी डॉक्टर जब प्रिस्क्राइब करे तभी लेना, खुद से ना यूज करना। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था आप लोगों को Nurokind Plus NF injections के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद। Thanks for watching.